राधे राधे दोस्तों, welcome to my channel. स्वागत है आपके अपने चैनल Rekha Ki Duniya में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी दही और मखाने से बना हुआ रायते की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए मेरे साथ इस मज़ेदार से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आज की रेसिपी जरा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अभी मखाने का Raita बनाने के लिए कोई भी कढ़ाई या पैन को गर्म होने के लिए रख दीजिए। अभी इसमें डाल देना है एक चम्मच घी, एक चम्मच मूंगफली और साथ में एक कटोरी Makhana. अभी इन सभी चीज़ों को हमें क्रिस्पी होने तक भून लेना है और बीच-बीच में इसे चलाते भी रहना है। तो देखिए Makhana यहाँ पे अच्छे से एकदम क्रिस्पी हो गया है। बस यहाँ पे गैस को कर देना है बंद। तो चलिए फटाफट से अभी हमें नेक्स्ट स्टेप की तैयारी कर लेना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर लिया एक बाउल, बाउल के ऊपर रख दीजिए इस तरह से छलनी। अभी मैंने यहाँ पर लिया फ्रेश घर का जमा हुआ दही। अभी एक चम्मच की मदद से हमें इसे इस तरह से छान लेना है। आप दही को यहाँ पे चम्मच से भी फेंट सकते हैं, लेकिन इस तरह से छानने से दही एकदम से क्रीमी क्रीमी सा दिखता है। अभी इसमें डाल देना है एक से दो चम्मच पानी। अभी छन्ने को साइड में रख दीजिए। इस तरह से दही छानने में थोड़ा सा मेहनत तो लगता है, पर रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप देख सकते हैं दही यहाँ पे कितना क्रीमी क्रीमी सा दिख रहा है। तो चलिए अभी दही में हमें ऐड कर देना है यहाँ पे आधा छोटा चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच मैं इसमें डालूंगी भुना हुआ जीरे का पाउडर, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे डाल दूंगी चिली फ्लेक्स। मिर्च आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार रेगुलर नमक और साथ में डाल दीजिए पिसी हुई शक्कर। अभी इन सभी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी बस इसमें डाल देना है रोस्ट किया हुआ Makhana और मूंगफली। अभी मखाने को भी दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये रेसिपी आप व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि ये टेस्टी के साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो एलो जी, हमारा यहाँ पे मखाने का Raita बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। आज मैंने इसकी गार्निशिंग की है अनार के कुछ दाने से और ऊपर से डाल दीजिए बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। तो देखिए ये खाने में तो टेस्टी है ही, पर ये देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है और इसे गर्मी में तो बनाना बनता है। तो बस इस तरह से मखाने का Raita बनाइए और कैसा बनाए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आज की रेसिपी जरा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.